बिजनौर में प्रेमी प्रेमिका के साथ मारपीट की गई। उनसे उठक बैठक कराई गई। युवक और युवती को पांच लड़कों ने गन्ने के खेत में पकड़ लिया। उन्हें बाहर निकालकर उनसे गाली गलौज की। प्रेमी ने विरोध किया तो युवकों ने उसे गन्ने से मारा, उस पर थप्पड़ बरसाए। इसके बाद युवकों ने प्रेमी प्रेमिका से कान पकड़वाकर उठक बैठक करवाई। मामले का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। पुलिस ने पीड़िता की तहरीर पर केस दर्ज कर लिया है। दो युवकों को गिरफ्तार कर अन्य आरोपियों की तलाश की जा रही है। पूरा मामला बिजनौर के नजीबाबाद थाना क्षेत्र के फजलपुर का है। यहां एक गांव का रहने वाला युवक अपनी प्रेमिका के साथ गन्ने के खेत में मिलने आया था। इस दौरान वहां मौजूद कुछ युवकों ने दोनों को देख लिया। इसके बाद वह बाइक से मौके पर पहुंच गए। युवक और युवती को पकड़ लिया। उनसे उनका नाम और पता पूछा। युवकों ने प्रेमी प्रेमिका से पूछा कि तुम लोग यहां क्या करने आए हो। प्रेमी ने उनका विरोध किया तो युवकों ने खेत से गन्ना तोड़कर उसे पीटना शुरू कर दिया। कुछ युवक उसे थप्पड़ भी मार रहे थे। लड़के प्रेमी को पीटते समय कह रहे थे कि तू यहां आया कैसे, क्या करने आया यहां ये बता। इस दौरान लड़की उन युवकों से कहती है कि वीडियो क्यों बना रहे हो, तो आरोपी एक युवक बोलता है, ये देखो, ये है मजनू और ये है लैला। वहीं प्रेमी युवक आरोपियों को समझाने में लगा था। कह रहा था कि हमारे घर वालों को भी पता है कि हमारी बात होती है। इसी बीच एक युवक उसे गाली देते हुए पीटने लगता है। वहीं वीडियो वायरल होने पर पुलिस हरकत में आ गई। पुलिस ने मामले की जांच शुरू की। पीड़िता की तहरीर पर आरोपी युवकों के खिलाफ छेड़छाड़ और मारपीट सहित कई संगीन धाराओं में केस दर्ज कर लिया गया। पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। अन्य युवकों की तलाश की जा रही है। वहीं मामले में एसपी सिटी संजीव वाजपेयी का कहना है कि सोशल मीडिया पर युवक युवती के साथ दुर्व्यवहार का वीडियो वायरल हो रहा है। मामले की जांच की गई। इसके बाद पीड़िता ने युवकों के खिलाफ तहरीर दी। आरोपियों पर केस दर्ज कर दो को गिरफ्तार कर लिया गया है। अन्य की तलाश की जा रही है। बिजनौर से नीरज कुमार की रिपोर्ट।
अबे रहने दो भैया रहने दो, इसे कुछ मत कहो यार।
ठीक है ठीक है, चल चुप जा, चुप, बिल्कुल चुप हो जाए।
समझे? भाई भाई हमारा ही देखो भैया हमारी
अभी अभी आगे तू देख।
ये मजनू, ये है लैला।
ना ना तू तो
पार्ले बड़ी वाले में दस दफा जाएगा और तू करने क्या आया था?
बना यार तू चाहे बीस बार।
करने क्या आया तेरी?
थाना नजीराबाद पर जो एक वीडियो वायरल हुआ था, इस संबंध में वादनी की तहरीर के आधार पर छह अभियुक्तों के विरुद्ध अभियोग पंजीकृत किया गया है। इसमें चार को गिरफ्तार कर लिया गया है। इसमें दो बाल अपचारी हैं। शेष अभियुक्तों की गिरफ्तारी का प्रयास किया जा रहा है। विधिक कार्रवाई की जा रही है।